बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वैसे तो काफ़ी ठंड है, दो दिन से धुंध पड़ रही है, लेकिन इस्लामाबाद के बिल्कुल करीब रावलपिंडी जहां adiala jail है, वहां पर थोड़ी गर्मा गर्मी देखने को मिली। आज Imran Khan साहब काफ़ी नाराज़ हुए और ऐनी शाहिदीन के मुताबिक वो एक मौके पर इतना नाराज़ हुए कि अलीमा खान को उन्हें कूल डाउन करने की ज़रूरत पेश आई और फिर उन्होंने कहा कि मैं अपनी पार्टी से कहूँगा कि बाहर निकलें, और फिर उन्होंने इतवार के दिन की कॉल भी दे दी। सिर्फ Imran Khan ही नहीं, शाह महमूद कुरैशी की भी गर्मा गर्मी हुई आज। उसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने रखनी है पॉइंट बाय पॉइंट के हुआ क्या था, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा जिक्र आम इंतखाबात की तैयारियों का। अब सिर्फ सत्रह दिन बाकी रह गया है, काउंटडाउन बहुत तेज़ी से चल रहा है। ऐसे में निशानात का पता कैसे चलाया जाए, कुछ वोटर्स अभी भी कंफ्यूज है और जो लोग मेरे से कांटेक्ट कर रहे हैं वो बता रहे हैं कि उन्हें अभी भी मुश्किलात का सामना है। PTI की तरफ से काफ़ी सारे स्टेप्स लिए गए, लेकिन स्टिल लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कि उनके हलके में निशान किसको मिला है और जो उम्मीदवार है वो कौन है। तो आप लोग ज़रा सा कमेंट सेक्शन में अपनी राय बता दीजिए कि क्या वाकई ऐसा है या अभी तक के जो स्टेप्स लिए गए हैं उनसे आपको आसानी हुई है वोटर्स को अपने उम्मीदवार ढूंढने में और उनके निशानात ढूंढने में। अब आ जाइए ज़रा एक एक दो छोटी छोटी खबरें मैं डिस्कस कर लूँ, फिर adiala jail की पूरी सूरत हाल आपके सामने रखनी है। Imran Khan साहब ने आपके नाम एक पैगाम भेजा, अपील भी कर दी इतवार के दिन बाहर निकलने की। ये अपील क्यों करनी पड़ी, हुआ क्या था, तफसील बताता हूँ, लेकिन पहले दो तीन खबरें। एक तो Pakistan तहरीक इंसाफ अब टिकटॉक के ऊपर जलसा करने जा रही है। ये अपनी नौइयत का एक पहला एक्सपीरियंस है, यानी यूँ समझ लीजिए कि परसों एक बार फिर Pakistan में इंटरनेट मुमकिन तौर पर स्लो डाउन हो सकता है, बंद हो सकता है, शट डाउन हो सकता है, क्योंकि इस बार एक्टिविटी जो है वो पहले से थोड़ी बड़ी हो सकती है। तो 24 जनवरी रात 9 बजे का वक्त तय किया गया है, आप इसमें शामिल हो सकते हैं, लेकिन एक सूरत में शामिल हो सकते हैं अगर आपके पास टिकटॉक के ऊपर एक हज़ार फॉलोअर्स हों, क्योंकि ये लाइव इसकी ट्रांसमिशन होगी, यानी टिकटॉक लाइव होगा, तो उसकी कंडीशन ही टिकटॉक की तरफ से ये है कि वो लोग ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनके एक हज़ार फॉलोअर्स हों। तो PTI ने अपने पेजेस के ऊपर इसका तरीकाकार ये डाला कि लोग जल्दी से अपने अकाउंट बनाएं और एक दूसरे को फॉलो करते रहें, और इस तरह से एक हज़ार फॉलोअर अगर आप दो दिन के अंदर कंप्लीट कर लेते हैं तो आप इस लाइव फीड को ज्वाइन कर सकते हैं। ना भी कर सके तो परेशानी की बात इसलिए नहीं है क्योंकि बाकी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी इसकी आ, उसी तरह से तशहीर की जाएगी। इसी दौरान दो छोटी छोटी खबरें और हैं। तहरीक इंसाफ ने मुमकिना हॉर्स ट्रेडिंग के खदशे के पेश नज़र के उनके आज़ाद उम्मीदवार अगर जीत जाते हैं तो क्या गारंटी है कि ये सारे आज़ाद उम्मीदवार उनके साथ ही रहेंगे। तो इस खदशे के पेश नज़र एक नई हिकमत अमली अब सामने आ रही है। वो हिकमत अमली ये है कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात आठ फरवरी तक कराए जाने पर गौर हो रहा है। अभी हतमी डिसीजन नहीं है, लेकिन कुछ मीडिया सेक्शंस और कुछ इलेक्शन कमीशन को कवर करने वाले रिपोर्टर्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने पर गौर कर रही है। मुझे ये चूँकि अभी अभी ये इतलात मिली तो इसलिए मैं एहतियाती तौर पर इसको गौर तक ही महदूद रखता हूँ। अगले व्लॉग तक मैं इसको कंफर्म कर लूँगा कि क्या ये हो रहा है या ऐसी कोई सिचुएशन है। आठ फरवरी तक अगर इंतखाबात करा लेती है PTI और उनको ये बल्ला मिल जाता है वापस, बेशक उस वक्त तक इंतखाबात हो चुके हों तो आज़ाद उम्मीदवारों का स्टेटस जो है वो शायद बदल सकता है। फिर बिना इंतखाबी निशान के जो उम्मीदवारों की हैसियत है उसको वाज़ेह करने के लिए PTI ने एक और फ़ैसला भी किया है कि वो अदालत से रजू करने का इरादा रखते हैं और सलमान अकरम राजा ने इस हवाले से ऐलान भी कर दिया है कि PTI बहुत जल्द अदालत जा रही है कि अदालत हमें बताए कि इन उम्मीदवारों का स्टेटस क्या है जिन्हें PTI ने टिकट जारी किया। लेकिन लड़ वो आज़ाद हैसियत में रहे हैं चूँकि बल्ला नहीं है, लेकिन टिकट तो PTI की तरफ से इनिशिएट हुआ, तो ये पार्टी के ही लोग हैं, ये आज़ाद तसव्वुर नहीं किए जाएंगे। इस किस्म की अदालत तशरीह करे तो अदालत में ये मामला एक बार फिर से आने वाला है, उसके लिए जो भी अपडेट होगी फर्दर वो भी मैं आपसे शेयर कर लूँगा। लेकिन इसी दौरान PTI उम्मीदवारों से कुरान पाक के ऊपर हलफ भी लिए जा रहे हैं कि वो पार्टी के साथ वाबस्ता रहें। क्या तहरीक इंसाफ की ये हिकमत अमली इलेक्शन के बाद भी काम आएगी? क्योंकि अभी तो वोटर जो है वो मान लेगा कि जनाब ये तो पार्टी के साथ बड़ा लॉयल है, लेकिन बाद में जब इलेक्शन जीत जाएंगे उस वक्त क्या वो दबाव के सामने रुक पाएंगे, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा, तो इसके ऊपर भी नज़र रखेंगे। अब ज़रा आ जाएं adiala jail की तरफ, जहां आज Imran Khan और शाह महमूद कुरैशी दोनों की लेकिन अलग अलग गर्मा गर्मी हुई, यानी एक दूसरे के साथ नहीं लेकिन अलग अलग मौक़ों पर आज दोनों ही काफ़ी गर्म नज़र आए। पहले Imran Khan साहब का पूरा वाक़या मैं डिस्कस कर लेता हूँ, वो सुन लें क्योंकि बड़ी इंटरेस्टिंग तफसीलात है उसकी, फिर शाह महमूद कुरैशी की बताता हूँ। आज साइफर केस की समाअत ख़त्म होने पर Imran Khan और सुप्रिटेंडेंट adiala jail के दरमियान तलख कलामी उस वक्त हुई जब Imran Khan साहब मीडिया से बातचीत कर रहे थे, यानी मीडिया के गिने चुने चंद ही लोग वहाँ पर जाते हैं तो उनसे वो बातचीत कर रहे थे, तो जो जेलर साहब हैं उन्होंने बात करने से रोक दिया और फिर Imran Khan को इस बात पर आया गुस्सा, और गुस्सा इस कदर आया कि फिर उनकी बहन अलीमा खान को भी एक मामले पर इंटरवीन करना पड़ा और Imran Khan साहब को कूल डाउन करना पड़ा। और जो लोग मौके पर मौजूद थे उनसे मेरी बात हुई, उन्होंने बताया कि Imran Khan साहब इतना सख्त नाराज़ थे कि वो आ, मतलब शाउट करने जैसी सिचुएशन तक आ गए और उन्होंने कहा कि ये मेरा राइट है कि मैं बात करूं। और फिर आखिर में Imran Khan ने कहा कि मैं अपनी पार्टी के लोगों से कहूँगा कि इतवार को बाहर निकलें और भरपूर किस्म की इंतखाबी कैंपेन चलाएं। इसका बैकग्राउंड ये है कि जब वो मीडिया से बात कर रहे थे तो जेल सुप्रिटेंडेंट adiala jail Asad Warraich साहब हैं, उन्होंने Imran Khan साहब को मीडिया से बातचीत करने से रोका। ऑब्वियस बात है उनकी भी कई मजबूरियां होती हैं, बहुत सारी चीज़ें मॉनिटर हो रही होती हैं, तो वो नहीं चाहते होंगे कि नज़ला उन पर गिरे, कई चीज़ें ऐसी बाहर निकल जाती हैं तो फिर उन्हें भुगतना पड़ता है। तो Imran Khan ने कहा कि ये ओपन कोर्ट है और मुझे मीडिया से बात करने से नहीं रोका जा सकता, हाई कोर्ट ने मीडिया से बात करने की इजाज़त दे रखी है। सुप्रिटेंडेंट adiala jail बोले कि मीडिया यहाँ कोर्ट प्रोसीडिंग की कवरेज के लिए आता है, यहाँ पर सियासी गुफ्तगू नहीं की जा सकती। Imran Khan फिर बोले कि मैं मीडिया से बात करूंगा, मुझे कोई नहीं रोक सकता, और उनकी टोन काफ़ी एग्रेसिव थी।
फिर सुप्रिंटेंडेंट ने कहा कि अदालत ने अगर आपको मीडिया से बातचीत करने की इजाज़त दी है तो मुझे तहरीरी ऑर्डर दें, वरना कल मैं जज साहब से इस बारे में बात करूंगा। Imran Khan ने अपनी बातचीत जारी रखी मीडिया के लोगों से और कहा कि साढ़े तीन साल तक हमें सिलेक्टेड कहा गया, लेकिन इस वक्त जो चल रहा है वो मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन है। फिर नवाज शरीफ के बारे में उन्होंने बात की कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के सारे केसेस ख़त्म हो गए, निगरान हुकूमतें मदद कर रही हैं, इलेक्शन कमीशन, इंतज़ामिया, ये सब शामिल हैं। लेकिन इस दौरान फिर सुप्रिंटेंडेंट adiala jail, उनकी कोशिश थी कि बातचीत ना हो यहाँ पर, उन्होंने फिर रोकने की कोशिश की तो Imran Khan ने कहा कि हमें बात करने का पूरा हक है, ये ओपन ट्रायल है, हमें ग़ुलाम बनाया जा रहा है, ये इलेक्शन आज़ादी का इलेक्शन है और जमहूरियत का मतलब ही आज़ादी होता है। हमारी तमाम तर जद्दोजहद कानून की बालादस्ती के लिए है और मैं अब अपनी पार्टी से कहता हूँ कि इतवार को अपनी मुहिम के लिए सड़कों पर निकल आएँ और पूरी ओपन कैंपेन करें। इस मौके पर जो ऐनी शाहिदीन हैं उनसे मेरी बात भी हुई, उन्होंने बताया कि Imran Khan साहब की ये जो गुफ्तगू मैंने आपको बताई है थोड़ा टोन डाउन करके, लेकिन उस वक्त वो काफ़ी एग्रेसिव दिखाई दे रहे थे। और फिर कुछ लोगों ने बताया कि Imran Khan साहब जब चल के वहाँ से जा रहे थे और बल्कि जब आ भी रहे थे तो उनको चलने में थोड़ी मुश्किल हो रही थी, ऐसा लग रहा था कि वो थोड़ा चलने में उनको दुश्वारी हो रही है, ठीक से चल नहीं पा रहे। तो उनसे पूछा गया कि खैरियत है, क्या हुआ, तो उन्होंने बताया कि सर्दी काफ़ी ज़्यादा है और जिस जगह पर टांग में गोलियां लगी थी वहाँ तकलीफ़ शुरू हुई है। तो ये सारा मामला था। और फिर दूसरा किस्सा आज शाह महमूद कुरैशी का भी हुआ, वो भी काफ़ी तलख़ कलामी उनकी हुई और इतनी तलख़ कलामी हो गई कि फिर Imran Khan साहब को जाना पड़ा शाह महमूद कुरैशी के पास और फिर उन्होंने जाके शाह महमूद कुरैशी का जिस तरह से साथ दिया वो भी ज़रा आप सुन लीजिए। आज शाह महमूद कुरैशी के साथ ये वाला सारा मामला उस वक्त पेश आया जब साइफ़र केस में साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा जो सुहेल महमूद हैं, अब रिटायर हो चुके हैं, उनका बयान कलम बंद हो रहा था। उन्होंने एक मौके पर बताया कि सितंबर 2022 को मेरी रिटायरमेंट हुई और मेरी रिटायरमेंट तक साइफ़र की कॉपी वज़ारत ख़ारजा को वापस मौसूल नहीं हुई। तो जब वो अपना बयान रिकॉर्ड करा रहे थे तो इस दौरान एफ आई ए के जो प्रोसिक्यूटर हैं रिजवान अब्बासी, उन्होंने थोड़ी सी मुदाखलत की या लुकमा दिया, तो उस पर शाह महमूद कुरैशी ने एतराज़ किया बल्कि नाराज़ हुए और उन्होंने कहा कि गवाह को मालूम है कि क्या बयान देना है, उनके सामने लिखा पड़ा है। तो फिर उन्होंने कहा कि ये जो सेक्रेटरी साहब हैं ये काफ़ी ईमानदार आदमी हैं, दयानतदार हैं, मैं इनका एहतराम करता हूँ, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। एफ आई ए के प्रोसिक्यूटर को उन्होंने कहा कि मुझे, मुझे मालूम है कि आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आपने ऐसे ही ये केस चलाना है या इसी तरह से सारा कुछ करना है तो फिर लिखा हुआ फ़ैसला ले आएँ और यहाँ पर सुना दें। जिस पर प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी ने कहा कि मैंने कोई गुमराह कुन सवाल तो नहीं किया, मैंने कोई गलत बात तो नहीं की। तो शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अगर आप ये सारा कुछ ठीक कर रहे होते तो क्या दो मरतबा हाई कोर्ट के केस की कार्रवाई कालअदम करार दी जाती।
फिर इस मौके पर जज साहब ने थोड़ा इंटरवीन किया और कहा कि शाह साहब ऐसा ना करें, अच्छा नहीं लगता, कार्रवाई बेहतर अंदाज में चल रही है, इसको चलने दें, आगे बढ़ते हैं। लेकिन शाह महमूद कुरैशी बोले कि प्रोसिक्यूटर अगर बीच में मुदाखलत करेगा या बोलेगा तो फिर मैं भी खामोश नहीं रहूँगा, एहतजाज करूँगा। तो फिर जज ने शाह महमूद कुरैशी साहब को और थोड़ा कूल डाउन करने की कोशिश की, लेकिन इस दौरान Imran Khan साहब पहुँच गए रोस्ट्रम पर और फिर उन्होंने कहा कि यहाँ पर सारा कुछ जो है वो डोनाल्ड लू को बचाने के लिए हो रहा है, उसको बचाने की कोशिश हो रही है। तो खैर ये मामला थोड़ा चलता रहा और फिर शाह महमूद कुरैशी के एतराज़ पर अदालत ने जो प्रोसिक्यूटर थे रिजवान अब्बासी, उनको गवाह की बातचीत के दौरान लुकमा देने से या इंटरप्ट करने से रोक दिया। तो ये आज के दिन की ओवरऑल कार्रवाई थी। अडियाला जेल में काफ़ी गर्मा गर्मी रही। अब अल्लाह जाने कि सुपरिटेंडेंट adiala jail जो है वो इस सारे मामले के बाद क्या करते हैं, क्योंकि उनके पास बहुत सारे इख्तियारात होते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि वो अगर किसी कैदी को थोड़ा बहुत रिलीफ देना चाहें तो वो दे भी सकते हैं और लेना चाहें तो ले भी सकते हैं। अदालती अहकामात की तामील जो है वो उन्हीं के थ्रू होनी होती है। तो जो Imran Khan साहब को सहूलतें मिली हैं, अब अल्लाह करे कि वो उसी तरह से कायम दायम रहें। इतनी ज़्यादा हैं भी नहीं, लेकिन जितनी है अभी जैसे कि उन्होंने बताया कि सर्दी ज़्यादा है तो मेरा नहीं ख्याल कि उनके पास कोई हीटर वगैरह होगा। तो आपको याद है कि अमेरिका में खड़े होकर उन्होंने एक बार कहा था कि नवाज़ शरीफ का जो एसी है वो निकलवाएंगे, that means कि एसी था उनके पास। तो नवाज़ शरीफ साहब को तो काफ़ी सहूलियात मिली थी, लेकिन Imran Khan साहब को शायद उतनी सहूलियात नहीं मिली। इसलिए जेलर साहब अब क्या करते हैं इसका इंतज़ार रहेगा, आपको अपडेट करेंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।